गुड मॉर्निंग एवरीवन। आज हम कक्षा चौथी की परिवेश अध्ययन की पाठ्यपुस्तक झरोखा से पाठ 22 मोहित की नई साइकिल शुरू करने वाले हैं। यहाँ पर पढ़ना शुरू करते हैं। पेज नंबर एक सौ तिहत्तर, वन हंड्रेड सेवेंटी थ्री, पाठ 22 मोहित की नई साइकिल। पिताजी लाए साइकिल। मोहित की नज़र आज सुबह से ही घर के दरवाजे पर टिकी है। पिताजी मोहित के लिए लाल रंग की नई साइकिल जो लाने वाले हैं। लो, आ गई तुम्हारी नई साइकिल, पिताजी ने आते ही कहा। साइकिल देखकर मोहित बहुत खुश हुआ। वह कभी साइकिल की घंटी बजाता तो कभी उस पर चढ़ने की कोशिश करता। मोहित, पिताजी कल से मैं साइकिल से ही स्कूल जाऊंगा ना? पिताजी, अभी नहीं, पहले मैं तुम्हें ट्रैफिक के नियम बताऊंगा। जब तुम इन नियमों के अनुसार साइकिल चलानी सीख जाओ तब ही साइकिल से स्कूल जाना। और उसके बाद है अब बताओ। यहाँ पर तीन प्रश्न पूछे गए हैं, तो चलिए इनके उत्तर जानते हैं। तुम स्कूल कैसे जाते हो? यहाँ पर आपको अपने बारे में बताना है कि तुम स्कूल कैसे जाते हो। यहाँ पर अगर आप पैदल जाते हो तो लिख सकते हो कि मैं स्कूल पैदल जाता हूँ या जाती हूँ, और नहीं तो आप साइकिल से जाते हो तो आप साइकिल से लिख सकते हो। ऑटो, बस, गाड़ी जैसे भी आप जाते हो यहाँ पर बताएंगे कि आप स्कूल कैसे जाते हो। तो उदाहरण के तौर पर मैंने यहाँ पर लिखकर बताया है कि मैं स्कूल पैदल जाता हूँ। नेक्स्ट है, क्या तुम्हें साइकिल चलानी आती है? यदि हाँ तो किससे सीखी? तो यहाँ पर मैंने आपको लिखकर दिखाया है कि हाँ, मुझे साइकिल चलानी आती है, मैंने साइकिल चलानी अपने भाई से सीखी। तो आपने साइकिल चलानी किससे सीखी, आप अपने बारे में यहाँ पर लिख कर बताएं। नेक्स्ट है, यदि नहीं तो किससे सीखना चाहोगे? अब कई बच्चे ऐसे भी होते हैं जिनको साइकिल चलानी नहीं आती और लेकिन वो चलाना सीखना चाहते हैं, तो उनसे पूछा गया है अगर आपको साइकिल चलानी नहीं आती तो आप किससे सीखना चाहोगे? तो मैंने यहाँ पर लिखकर बताया कि मैं अपने भाई से सीखना चाहूँगा। यहाँ पर आप अपनी मर्ज़ी से अपने भाई से, पिताजी से या दोस्त से, चाचा से, किसी से भी जिससे आप सीखना चाहते हैं यहाँ पर लिख सकते हैं। और उसके बाद है मोहित पिताजी की देखरेख में साइकिल चलाने का अभ्यास करने लगा। एक दिन मोड़ काटते समय वह गिर पड़ा। पिताजी ने बताया, मुड़ते समय साइकिल की रफ्तार धीमी रखनी चाहिए। बाएँ या दाएँ मुड़ने से पहले हाथ से संकेत भी देना चाहिए। संकेत यानी कि इशारा। कुछ ही दिनों में मोहित ने ठीक ढंग से साइकिल चलानी सीख ली। सही दिशा में चलाएँ साइकिल। पिताजी, यहाँ पर पिताजी बताते हैं, बेटा, तुमने साइकिल चलानी तो सीख ली, अब कुछ और बातों पर भी ध्यान देना। मोहित मोहित पूछता है, कौन सी बातें पिताजी? और फिर पिताजी बताते हैं, साइकिल हमेशा सड़क के बाईं ओर ही चलाना, धीमी गति रखना, कपड़े ऐसे पहनना जो चैन या पहिए में ना फंसे। तो यहाँ पर हमें बताया है कि साइकिल चलाते समय किन किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए। पहला, साइकिल हमेशा सड़क की बाईं ओर यानी कि लेफ्ट साइड चलाना चाहिए। गति धीमी यानी कि स्पीड हमेशा स्लो रखनी चाहिए। कपड़े ऐसे पहनने चाहिए जो चैन या पहिए में ना फंसे। पेज नंबर एक सौ चौहत्तर पर ऐसा करो, दिए गए कथनों के सामने सही अथवा गलत का चिन्ह लगाओ। यहाँ पर कुछ कथन दे रखे हैं, तो चलिए देखते हैं कौन सा सही है कौन सा गलत है। पहला है, साइकिल सड़क के दाईं ओर चलानी चाहिए। नहीं, जैसा कि हमने पढ़ा और ट्रैफिक रूल्स के अकॉर्डिंग, ट्रैफिक रूल्स के अनुसार हमें कहाँ चलानी चाहिए, बाईं ओर चलानी चाहिए। तो ये वाक्य, ये कथन क्या है, गलत है। साइकिल की ऊंचाई उतनी हो कि पैर ज़मीन पर टिकाए जा सकें, बिल्कुल सही। साइकिल हमें ऐसी खरीदनी चाहिए जिस पर हमारे पैर ज़मीन पर टिकाए जा सकते हों। साइकिल तेज़ रफ्तार में चलानी चाहिए, नहीं, बिल्कुल नहीं, ये कथन गलत है। आगे है, साइकिल चलाते समय दूसरे वाहनों से उचित दूरी बनाकर रखनी चाहिए, बिल्कुल सही। हमें दूसरे जो सड़क पर वाहन होते हैं उनसे उचित दूरी बनाकर साइकिल चलानी चाहिए। बिना ब्रेक वाली साइकिल चलानी चाहिए, नहीं, बिल्कुल नहीं, इससे दुर्घटना हो सकती है बिना ब्रेक के। तो ब्रेक वाली साइकिल ही चलाएं, अगर ख़राब हो जाती हैं तो उनको ठीक कराकर चलाएं। आगे है लाल, पीली और हरी बत्तियां।
पिताजी सुरक्षा के लिए चौराहों पर लगी बत्तियों का ध्यान रखना भी ज़रूरी है। मोहित, हाँ पिताजी, कल हमारे स्कूल में सड़क सुरक्षा दिवस मनाया गया था। हमें ट्रैफिक की बत्तियों संबंधी कई नियम बताए गए थे, जैसे लाल बत्ती होने पर रुकना, पीली बत्ती होने पर चलने की तैयारी करना और हरी बत्ती होने पर चलना। यहाँ पर देखिए, ट्रैफिक लाइट्स होती हैं, उनमें तीन रंग होते हैं कौन कौन से? लाल, पीला और हरा। लाल का मतलब क्या होता है? रुकना। पीले का मतलब होता है तैयार होना और हरी का मतलब होता है चलना। तो पिताजी, अरे वाह मोहित, ट्रैफिक लाइट से संबंधित नियम तो तुम जानते ही हो। मोहित, अध्यापिका ने हमें इन नियमों से जुड़ी यह कविता भी सुनाई थी। चलिए मोहित ने कौन सी कविता सुनी है? सुन, हम भी सुनते हैं। नियम सड़क नियम सड़क के रखना ध्यान, सफ़र तुम्हारा हो आसान। नियम सड़क के रखना ध्यान, सफ़र तुम्हारा हो आसान। देखो जब तुम बत्ती लाल, वाहन की तब रोको चाल। देखो तुम जब बत्ती लाल, वाहन की तब रोको चाल। पीली बत्ती करे पुकार, चलने को होना तैयार। पीली बत्ती करे पुकार, चलने को होना तैयार। हरी बत्ती बतलाए खास, चलो चलो मंजिल के पास। हरी ब, हरी बात बतलाए खास, चलो चलो मंजिल के पास। और ये प्यारी सी कविता किसने लिखी है? सुरेखा जैन जी ने। पेज नंबर 175 पर सबसे ऊपर दिया गया है, दिए गए बॉक्स में ट्रैफिक लाइट का चित्र बनाओ और उसमें रंग भरो। प्रत्येक के सामने लिखो कि यह रंग क्या संदेश देता है। पेज नंबर एक सौ चौहत्तर पर जहाँ पर हमने अभी अभी कविता पढ़ी है, उस पर देखिए एक ट्रैफिक लाइट का चित्र बना हुआ है। वैसा ही आप यहाँ पर चित्र बना सकते हैं और उसमें तीनों लाइटें के रंग भरेंगे और उनके सामने लिखेंगे कि लाल बत्ती का मतलब क्या है, रुकना, पीली बत्ती का मतलब क्या है, तैयार होना, और हरी का मतलब होता है चलना। और आगे है पिताजी बताते हैं, बेटा जहाँ ट्रैफिक लाइट नहीं होती वहाँ ट्रैफिक सिपाही पुलिसमैन संकेतों द्वारा वाहन चालकों को निर्देश देता है। मोहित, वह कैसे पिताजी? पिताजी कहते हैं, मैं तुम्हें एक चार्ट लाकर दिखाता हूँ जिसमें ट्रैफिक सिपाही ट्रैफिक के कुछ संकेत देता हुआ दिखाया दिखाया गया है। इसमें संकेतों के अर्थ भी बताए गए हैं। तो चलिए हम भी चार्ट देखते हैं।
इसमें देखिए, ये सिपाही है, पहला चित्र है, इसमें क्या है? पीछे से आने वाले वाहन रुके। और अगर सिपाही ऐसे संकेत करता है तो इसका मतलब होता है आगे से आने वाले वाहन रुके। अगर सिपाही इस पोजीशन में खड़ा है तो इसका क्या मतलब है? आगे पीछे के वाहन रुके, दूसरी ओर के वाहन चले। और ऐसे हैं तो इसका मतलब होता है दाईं व बाईं ओर के सभी वाहन रुके। और उसके बाद है सोचो और लिखो। क्या तुमने कभी किसी ट्रैफिक सिपाही को देखा है? यदि हाँ तो कहाँ? तो यहाँ पर मैंने लिखा है हाँ मैंने एक ट्रैफिक सिपाही को चौराहे पर देखा है। आपने कहाँ पर देखा है? आप यहाँ पर वो लिखकर बता सकते हैं। उसकी वर्दी का रंग कैसा होता है? उसकी वर्दी का रंग सफ़ेद होता है। और अगला प्रश्न है, ट्रैफिक सिपाही चौराहे पर कहाँ खड़ा होता है, दाएं बाएं या बीच में? तो इसका उत्तर होगा बीच में। तो आज हमने 175 पेज तक किया है। आप इतना ही काम करें और अपनी पुस्तक या कॉपी में इस काम को करके इसका चित्र अपने टीचर्स के साथ व्हाट्सएप ग्रुप में साझा करें। आज के लिए इतना ही। पाठ का अगला हिस्सा हम अगले वीडियो में करेंगे। Thank you.